किसान भाइयों, आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को बताएंगे मिर्चा की नर्सरी आप लोग बेहतरीन तरीके से कैसे तैयार कर सकते हैं। एक कहावत है, मिर्चा घर का खर्चा, मतलब बगैर मिर्चा की जो आपकी रसोई है यह अधूरी रहती है। और ये जो मिर्चा की खेती होती है ये बहुत ही आसान है और बहुत ही कठिन है। इसका कारण ये है कि इसमें वायरस का अटैक ज़्यादा होता है और इसके साथ-साथ इसकी जो देखभाल होती है जैसे बारिश के समय में वो भी मुश्किल होती है। तो ऐसे समय में हमें बहुत ही बेहतरीन तरीके से मैनेजमेंट करना पड़ता है अपने मिर्चा की खेती की और इसके साथ-साथ नर्सरी की। यह हमारी मिर्चा की खेती की पहली वीडियो है जिसमें हम आप लोगों को बताएंगे कि आप मिर्चा की नर्सरी कैसे तैयार कर सकते हैं, वो भी बहुत ही कम लागत में। देखिए, नर्सरी तैयार करने की कई-कई विधियां हैं, लेकिन हम आप लोगों को यहाँ पर वही चीज़ें बताते हैं जो व्यवहारिक हैं और सस्ते में हो सकती हैं। और इसके साथ-साथ और भी व्यवहारिक तो हैं लेकिन वो सस्ते में नहीं हो सकती हैं, तो इस वजह से हम उसको नहीं बताते हैं। देखिए, जो हम मिर्चा की नर्सरी पीछे तैयार किए हैं इसके बारे में आप लोगों को बताएंगे। ये तो हमारी एक सामान्य विधि है जो पुराने समय से लोग करते आ रहे हैं, लेकिन आजकल एक विधि और प्रचलित हुई है, उसे कहते हैं प्रोट्रे नर्सरी। तो प्रोट्रे विधि में हमारा होता ये है कि उस तरह से हम नर्सरी तैयार करते हैं, देखने में पौधा बड़ा प्रोफेशनल लगता है कि वो कितना बढ़िया है ये, लेकिन अगर हम खर्चे की बात करें तो उसमें हमारा खर्चा प्रति पौधे लगभग एक से डेढ़ रुपये ज़्यादा बैठ जाता है। तो ऐसे में क्या वह चीज़ें सही है? देखिए, आप जिस तरीके से इस तरीके से तैयार करेंगे तब भी आपका जर्मिनेशन उतना ही आएगा, उसमें भी आप तैयार करेंगे तो जर्मिनेशन लगभग उतना ही आता है। तो ऐसे में हमें क्या ज़रूरत है उस तरीके से तैयार करने? ये जो हमारी आसान है और जो सस्ते में हो जाती है, हम क्यों ना इसे करें। देखिए, हम आज से नहीं खेती कर रहे हैं और ना ही हम वीडियो बनाने के लिए खेती करते हैं, हम पहले से करते आ रहे हैं और ये सक्सेस विधि है और आप इस तरीके से करेंगे तो आप लोगों को बेहतरीन रिजल्ट मिलेगा। तो चलिए हम आप लोगों को बताते हैं कि वह कौन-कौन सी प्रक्रियाएं हैं जो आपको करनी पड़ेगी जिससे आपकी नर्सरी जो है बेहतरीन तरीके से तैयार हो सकती है। तो आगे बढ़ने से पहले हम आप लोगों को बता दें, इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल का आइकन दबा दीजिए।
किसान भाइयों, आज है 17 जुलाई 2020 और हम अपनी नर्सरी की तैयारी आज कर रहे हैं और आज ही इसकी बुआई करेंगे। जब भी आप बरसात में नर्सरी तैयार करने जाइए तो एक चीज़ का विशेष ध्यान रखें कि जो आपकी नर्सरी वाली ज़मीन रहेगी यह अन्य खेत की अपेक्षा कम से कम 4 से 6 इंच ऊंची होनी चाहिए, जिससे पानी बारिश होने पर तुरंत निकल जाए। अगर ऐसा हो जाता है तो कोई समस्या नहीं होगी। अब इसको जैसा कि आप देख रहे हैं, हम ट्रैक्टर से जुताई कर दिए थे और अब हम यहाँ पर छोटी-छोटी क्यारियाँ बना रहे हैं और इसे समतल कर लिए हैं, जैसा कि आप यहाँ पर वीडियो में देख पा रहे हैं। इसी तरीके से आप लोगों को भी करना है और कुछ भी नहीं करना है। नर्सरी तैयार करने की कई सारी विधियाँ हैं, आप देखे होंगे कि हम अलग-अलग विधियों से नर्सरी तैयार किए हैं। अब हमारी नर्सरी तैयार हो गई है और अब हमें बीज जो है इसमें डालना है।
तो ये जो आप बीज देख रहे हैं यह हमारे घर पे तैयार की हुई बीज है। जैसा कि आप देख रहे हैं कि जो हमारी स्प्राइट की बोतल आती है उसी में हम रखे हुए हैं और जो हमारे बीज की क्वालिटी है ये आप देख सकते हैं। अब इसके फल और इसकी जो रोपाई होती है इसके बारे में हम कुछ विशेषता आप लोगों को यहाँ पर बता देना चाहते हैं। यह बरहोमासी है, इसका आप पौधरोपण कभी भी कर सकते हैं ठंडी छोड़ करके, और यह हमेशा फल देती है। फल लगा हुआ है उसको आप तोड़ लेंगे, जैसे ही तोड़ेंगे तुरंत फूल आ जाएगा और फल बनना शुरू हो जाएगा। और इसके फल की क्वालिटी के अगर बारे में हम बात करें तो जब यह मार्केट में हम लेकर के जाते हैं तो यह सबसे पहले मंडी में बिकती है। और अभी जब हम इसकी नर्सरी तैयार कर रहे हैं 2020 में, तो जो 2019 वाली रोपाई हम किए थे अभी 2020 में उसका फल निकल रहा है। और अभी मार्केट में हमारे यहाँ रेट चालीस रुपये प्रति किलो के हिसाब से चल रहा है। ये है पूर्वी उत्तर प्रदेश और तारीख है उनतीस जुलाई 2020 को। ये जो है मार्केट का रेट हमारे यहाँ है, आपके यहाँ क्या रेट है ज़रूर हमें बताइएगा। अब हम यहाँ पर सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाले प्रश्नों के जवाब दे दे रहे हैं। एक एकड़ में अगर आपको मिर्च का पौधरोपण करना है तो कितनी बीज की आपको आवश्यकता होगी नर्सरी के लिए, तो उसका जवाब है आपको 100 ग्राम लगभग नर्सरी के लिए बीज की आवश्यकता होगी। यह बरसात का मौसम चल रहा है तो इस वजह से कुछ पौधे मर भी सकते हैं, तो ऐसी परिस्थिति में आप 100 ग्राम रख करके निश्चिंत रह सकते हैं और अच्छी देखभाल ज़रूर कीजिएगा। और दूसरी चीज़ ये है कि इतनी बीज डालने के लिए नर्सरी के लिए हमें कितनी ज़मीन की आवश्यकता पड़ेगी, तो उसके लिए है लंबाई उसकी रहेगी 12 फीट और उसकी जो चौड़ाई रहेगी यह 7 फीट रहेगी। इतने में आप एक एकड़ के लिए बीज जो आपकी 100 ग्राम है उसकी नर्सरी आराम से तैयार कर सकते हैं। अब हमारी जो बीज है उसे जितने क्षेत्र में आप लोगों को बताए हैं उतने क्षेत्र में बराबर मात्रा में फैला देना है। आप किसी भी तरीके से उसका छिड़काव कीजिए, किसी तरीके से उसे फेंकिए, बस उतने खेत में उतनी बीज बराबर मात्रा में फैल जानी चाहिए। बस इतना ही आप लोगों को ध्यान रखना है। अब जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं जो हम बीज यहाँ पर डाले हुए हैं वो किस तरीके से यहाँ पर दिखाई दे रही हैं। और अब इसके बाद जो सबसे ज़रूरी काम अब की बार नर्सरी में हम करने जा रहे हैं वह यह है कि इसके ऊपर हम पहले कोई खाद नहीं डाले थे नर्सरी में। हमारी ये जो गोबर की खाद आप देख रहे हैं डाल रहे हैं, इसी तरीके से आप लोगों को भी गोबर की खाद डालनी है, ऊपर से सिर्फ हल्का सा डालना है। और जब आप यह खाद डाल देते हैं तो आपको एक इंच गहरी गुड़ाई करनी होती है, जैसा कि आप लोग वीडियो में देख पा रहे हैं। इसी तरीके से आप गुड़ाई कीजिएगा, ज़्यादा गहरी गुड़ाई करने की कोई आवश्यकता नहीं है। हाँ, आपकी नर्सरी में जो नमी है यह मायने नहीं रखती है इस विधि में, तो आप लोग ऐसे जैसे बताए हैं वैसे कर दीजिए। लेकिन एक चीज़ का ध्यान रखें कि जो आपकी गोबर की खाद है वह कम से कम छः महीने पुरानी होनी चाहिए, सड़ी हुई होनी चाहिए और भुरभुरी होनी चाहिए।
और उसे इसी तरीके से आप लोग डालिएगा। गोबर की खाद डालने से पहले उसमें हम कार्बेंडाजिम 50 ग्राम डाल करके गोबर की खाद में मिक्स कर लेते हैं और उसके बाद ही खेत में डालेंगे। अब आप लोग गोबर की खाद डाल चुके हैं और गुड़ाई भी कर चुके हैं, जैसा कि आप लोग पहले ही देख चुके हैं। उसके बाद इसी तरीके से हम पैर की सहायता से लतिया देते हैं, या अगर आप चाहें तो पाटा की सहायता से भी ऐसा काम कर सकते हैं। लेकिन एक चीज़ का यहाँ पर विशेष ध्यान तब रखिएगा कि जो आपकी मिट्टी है एक जगह से बहुत दूर नहीं जानी चाहिए, नहीं तो आपकी बीज एक ही जगह पे इकट्ठी हो जाएगी। इसी वजह से हम पैर की सहायता से करते हैं, क्योंकि ज़्यादा क्षेत्र हमें नहीं करना होता है। और जब आप इस तरीके से समतल कर लेते हैं तो अब यहाँ पर हम जैसा कि आपको पहले बताए हैं कि नमी की आवश्यकता नहीं होती है इस विधि में, जिस विधि से आज हम आप लोगों को बता रहे हैं। इसमें क्या होता है, हजारे की सहायता से हम इसमें पानी डालते हैं। फिलहाल हमारे पास मोटर की सुविधा है और उसमें हम फुहारा लगा लिए हैं और इसके ऊपर हल्का सा हम फुहारा कर रहे हैं, जिससे हमारी जो ऊपरी मिट्टी है एक इंच भीग जा रही है। ध्यान दें कि वह गीली नहीं होनी चाहिए, एकदम जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं और समझ पा रहे हैं, बस इतना ही आप लोगों को इसकी सिंचाई करनी होती है। अब आप इसकी सिंचाई इस तरीके से कर दिए और यहाँ पर आप लोगों का काम संपन्न हो जाता है। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ हम आप लोगों को बताते चलें कि अगर बारिश के मौसम में इस चीज़ को आप तैयार कर रहे हैं, ये देखिए हजारा है, तो अब अगर बारिश के मौसम में अगर आप इस चीज़ को तैयार कर रहे हैं तो आप लोग इसके ऊपर पॉलीथीन की सीट डाल दीजिएगा, जैसा कि हम गोभी वाली वीडियो में पहले आप लोगों को बता चुके हैं। इसी तरीके से जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं, इस तरीके से आप लोग डाल दीजिएगा। फिलहाल हम नहीं डालने वाले हैं। जब आपके पौधे जम जाएंगे उसके बाद आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी, तब आप उसको हटा सकते हैं। अभी उनतीस जुलाई 2020 हो चुका है, लगभग तेरह दिन हो चुके हैं हमारी नर्सरी को डाले हुए। अब जो इसका जमाव आया है वह आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, कितना बेहतरीन जमाव आया हुआ है। और यहाँ पर जो गोबर की खाद है ये घुल करके मिट्टी में मिल गई है। कहीं-कहीं पर जो बड़े टुकड़े थे वो आप लोगों को दिखाई दे रहे हैं। ऐसा मत कहिएगा कि हम दूसरे खेत की वीडियो रिकॉर्ड कर दिए हैं। तो ये चीज़ें हम जो आप लोगों को जैसे बताए हैं आप लोग ऐसे ही करेंगे तो कोई भी समस्या नहीं आएगी। अब इसमें जो खरपतवार आते हैं उसका आप निवारण अपने हाथ की सहायता से आराम से कर दीजिएगा। और उसके लिए अगर आप चाहें तो जो बेड की चौड़ाई रखनी है, हम सात फीट बताए थे, तो आप उसे चार चार फीट कर सकते हैं, जिससे आपके हाथ नर्सरी के मध्य तक आराम से पहुंच जाए। और हमें उम्मीद है ये वीडियो देख करके आप लोग समझ चुके होंगे और अब आप लोग आसानी से मिर्चा की नर्सरी तैयार कर सकते हैं। लगभग सभी ज़रूरी प्रश्नों को हम यहाँ पर कवर कर दिए हैं, फिर भी अगर आपका कोई प्रश्न रह गया है तो हमें ज़रूर बताइए कमेंट बॉक्स में। अगर आप चाहते हैं इस मिर्च की जो क्वालिटी है उसका आप लोग फ़ोटो देखें तो हम अपने फेसबुक प्रोफाइल का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखे हैं, आप वहां से जा कर के वहां पर हमसे जुड़ सकते हैं फेसबुक पर, और वहां पर हम पोस्ट डाल देंगे इस मिर्च की क्वालिटी का। वहां पर आप लोग देख पाएंगे कि ये मिर्च किस तरीके का फल देती है और इसकी क्वालिटी क्या रहती है।
कुछ किसान भाइयों का एक प्रश्न होगा कि अगर इसे हम बरसात में तैयार कर रहे हैं तो फंगस से बचने के लिए हम क्या अपनाएं। देखिए, अगर आप बरसात में इस नर्सरी को तैयार कर रहे हैं और वहां पर फंगस लगने की समस्या आ रही है तो वैसे में आप कॉपर ऑक्सीक्लोराइड 50% डब्ल्यू पी 2 ग्राम प्रति लीटर मिला करके आप लोग स्प्रे कर सकते हैं। किसान भाइयों, यह वीडियो आप लोगों को कैसी लगी हमें ज़रूर बताइएगा कमेंट करके, और इसके साथ साथ इस वीडियो को शेयर करके आप लोग अन्य किसानों तक पहुंचाएं, जिससे अन्य किसान भाई भी इसका फ़ायदा उठा पाएँ। अगर आप लोग अभी तक smart Kisan यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ पर खेती बाड़ी से संबंधित सत्य और व्यवहारिक जानकारियाँ आप लोगों को समय समय पर मिलती रहती हैं। तो अब हम आप लोगों से मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए चलते हैं। जय जवान जय किसान।